हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं हरेश और आज के वाले वीडियो में हम देखने वाले हैं कि firebase के अंदर रियल टाइम डेटाबेस क्या होता है, उसे हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। पिछली वाली वीडियो में हमने फायर स्टोर के बारे में देखा था, वहाँ पे हमने डेटाबेस को क्रिएट किया था और यहाँ पे डेटा को फेच करके यहाँ पे डिस्प्ले करके दिखाया था। चलिए तो बिना किसी देरी के आज का काम हमारा स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ब्राउजर को सिंपली करेंगे ओपन। ओके, ये देखो ये हमारा प्रोजेक्ट है और यहाँ पे हमने पिछली वाली वीडियो में फायर स्टोर के बारे में देखा था। यहाँ पे हमने डेटाबेस को क्रिएट भी किया था और उसी का आउटपुट यहाँ पे आपको दिख रहा है। ये ये देखो यहाँ पे हमने सब डेटा को यहाँ पे इंपोर्ट किया था। ये देखो यहाँ पे सारे डेटा है, यहीं से फेच होके यहाँ पे आउटपुट में दिख रहे हैं आपको। ठीक इसी तरह से आप यहाँ पे रियल टाइम डेटाबेस के अंदर भी कर सकते हैं डेटाबेस को स्टोर। तो इसके लिए सिंपली आपको डेटाबेस को क्रिएट करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे जाके हम सिंपली इसे करेंगे क्रिएट। यहाँ पे जाके सिंपली आपको लोकेशन को करना है सेट, जैसे कि यहाँ पे मैं यूएस को ही रखूंगा और यहाँ पे सिंपली जाके करेंगे नेक्स्ट। ओके, यहाँ पे दो ऑप्शन है, लॉक मोड और दूसरा है टेस्ट मोड। तो सिंपली टेस्ट मोड के ऊपर करेंगे क्लिक और सिंपली कर देंगे इसे एनेबल। ओके, चलिए तो यहाँ पे डेटाबेस हमारा क्रिएट हो चुका है। अभी यहाँ पे आपको सिंपली दिखाएगा ये नल, क्योंकि यहाँ पे अभी क्रिएट किया है हमने डेटाबेस और यहाँ पे कोई डेटा नहीं है। तो सिंपली अगर आपको इसके रूल चेंज करने हैं तो सिंपली यहाँ पे जाना है रूल्स के अंदर और यहाँ पे जाके इसे चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो रूल्स हमने यहाँ पे फायर स्टोर के अंदर देखे थे ठीक इसी प्रकार के यहाँ पे है। जैसे कि यहाँ पे टेस्ट मोड के अंदर इन लोगों ने एक महीने के लिए हमें एक्सेस दे दिया है। तो यहाँ पे ट्रू फॉल्स आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। जैसे कि आपको लाइफ टाइम यहाँ पे रीड एंड राइट की परमिशन देनी है तो सिंपली आप इसे कर सकते हैं कमेंट और यहाँ पे जाके सिंपली लिख सकते हैं डबल कोट के अंदर डॉट रीड और यहाँ पे जाके जेम और यहाँ पे आपको सिंपली लिखना है ट्रू और ठीक इसी तरह से यहाँ पे राइट के लिए भी लिखना है आपको डॉट राइट और इसे भी कर देना है ट्रू। चलिए तो यहाँ पे ये हो चुका है। अब सिंपली इतना करने के बाद आपको सिंपली करना है इस रूल्स को पब्लिश। तो यहाँ पे जाके सिंपली हम करेंगे पब्लिश। ओके, ये देखो यहाँ पे पब्लिश हो चुका है। अब नेक्स्ट हमें सिंपली इसे यूज करना है। चलिए यहाँ पे जाते हैं। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले हमें रियल टाइम डेटाबेस के लिए भी इसे पैकेज को इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जाके सिंपली स्क्रिप्ट को करेंगे बंद और यहाँ पे जाके सिंपली ओपन करेंगे npmjs.com। पिछले वाले वीडियो में हमने फायर स्टोर के लिए इंस्टॉल किया था, ठीक इसी प्रकार से हमें डेटाबेस के लिए इंस्टॉल करना है। यहाँ पे जाके सिंपली मैं लिखता हूँ firebase react native और करेंगे एंटर। चलिए तो यहाँ पे आ चुका है। अब ये देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा फायर स्टोर, वो तो हमने पिछले वाले वीडियो में देखा था, लेकिन इस बार हमें यहाँ पे डेटाबेस को इंस्टॉल करना है। तो ये देखो यहाँ पे डेटाबेस में आपको जाना है। तो यहाँ पे firebase के अंदर रियल टाइम डेटाबेस जो है उसके लिए सिंपली आपको इस पैकेज को करना है इंस्टॉल। तो इसके लिए सिंपली यहाँ पे नीचे जाना है और सिंपली इसे करें कॉपी और यहाँ पे जाके सिंपली इसे इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे जाके सिंपली करेंगे पेस्ट और करेंगे एंटर। ओके, तो ये यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अब सिंपली इसका डॉक्यूमेंटेशन देख लेते हैं। यहाँ पे जाके सिंपली क्विक स्टार्ट के ऊपर करेंगे क्लिक। तो ये मैंने पहले से यहाँ पे ओपन करके रखा था, कोई बात नहीं, चलिए इसे करेंगे बंद। ओके, ये देखो यहाँ पे पूरा डॉक्यूमेंटेशन आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली हमें इसे इंस्टॉल करना है, लेकिन हमने ये तो पहले से इंस्टॉल किया है तो इसे इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है अभी। नेक्स्ट यहाँ पर इसको भी हमने अभी इंस्टॉल किया है तो ये दोनों इंस्टॉल हो चुके हैं। अब सिंपली यहाँ पे स्क्रिप्ट को वापस करेंगे रन। चलिए तो यहाँ पे ये रन हो चुका है। सिंपली इसे मैं करेंगे मिनिमाइज। ओके, चलिए अब नेक्स्ट हमें क्या करना है, सिंपली यहाँ जाते हैं। ओके, चलिए यहाँ पे नीचे जाना है हमें और यहाँ पे आपको डेटाबेस को कैसे यूज करना है, जैसे कि ये देखो यहाँ पे हमने पिछली वाली वीडियो में कुछ इस प्रकार से डेटा को दिखाया था। ठीक इसी प्रकार का डेटा अगर हमें यहाँ पे डेटाबेस के अंदर लिखना है तो वो कैसे लिख सकते हैं, तो इसके लिए सिंपली यहाँ पे जाना है आपको। तो यहाँ पे ये पूरा ट्री का स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पे जाके आपको सिंपली चाइल्ड को ऐड करना है। जैसे कि ये देखो यहाँ पे एक चाइल्ड आ चुका है। अब सिंपली इसका नाम देना है आपको, जैसे कि यहाँ पे जाके मैं सिंपली लिखता हूँ यूजर्स। ओके, और यहाँ पे यूजर्स जो है उसका एक चाइल्ड और होगा। जैसे कि ये देखो यहाँ पे यूजर्स के अंदर एक चाइल्ड और बना दिया है हमने। और यहाँ पे जाके मैं सिंपली एक यूनिक आईडी दे देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे जाके सिंपली लिखता हूँ वन और इसका भी एक चाइल्ड ऐड कर लेते हैं। ये देखो यहाँ पे एक चाइल्ड आ चुका है। तो अब आप सिंपली इसे भी समझ सकते हो। जैसे कि ये देखो यहाँ पे जो मेन रूट है उसका यहाँ पे एक चाइल्ड है और उसका एक और चाइल्ड है और उसके अंदर एक और चाइल्ड है। अब यहाँ पे हम सिंपली लिखेंगे नेम और यहाँ पे मैं अपना नाम लिख देता हूँ। तो ठीक इसी प्रकार से एक नया चाइल्ड ऐड करेंगे, जैसे कि ये देखो यहाँ पे आ चुका है। अब यहाँ पे सिंपली लिखेंगे एज। ओके, तो ये कुछ इस प्रकार से आएगा। अब सिंपली जाके मैं क्लिक करूंगा ऐड। ओके, ये देखो यहाँ पे हमारा एक डेटा ऐड हो चुका है। ये कुछ इस प्रकार से दिखेगा आपको। तो आप यहाँ से इसे कोलैप्स भी कर सकते हैं। ये देखो यहाँ पे भी होगा और यहाँ से भी आप कर सकते हैं। चलिए तो हम सिंपली इसी डेटाबेस को यहाँ पे एक्सेस करेंगे। वो कैसे कर सकते हैं, जैसे कि ये देखो यहाँ पे ऐप डॉट जे एस के अंदर जाएंगे और यहाँ पे हमने जो भी पिछले वाले वीडियो में किया था वो यहाँ पे कोड है। तो सिंपली मैं यहाँ पे जाके वो कोड को निकाल देता हूँ। ओके, अब सिंपली हमें यहाँ पे डेटाबेस को फेच करना है। तो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे जाना है। ये देखो यहाँ पे पूरा डॉक्यूमेंटेशन इन लोगों ने किया है। जैसे कि हमें डेटा को फेच करना है तो कुछ इस प्रकार से हम कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे इसे करेंगे मिनिमाइज और यहाँ पे ऐप को भी ओपन करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम डेटा को कंसोल के अंदर देखेंगे। चलिए तो यहाँ पे इसे रख देते हैं साइड पे। अब यहाँ पे सिंपली हमें फायर स्टोर की जगह पे इंपोर्ट करना है डेटाबेस। ये देखो यहाँ पे आ चुका है। यही सेम टू सेम चीज़ यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन में मिल जाएगी आपको। ये देखो यहाँ से आप कॉपी भी कर सकते हैं इसे। यहाँ पे मैं जाके सिंपली करेंगे कॉपी और यहाँ पे इसे निकाल देते हैं और यहाँ पे करेंगे पेस्ट। चलिए नेक्स्ट हमें सिंपली इसी का यूज करना है। तो यहाँ पे जाके सिंपली लिखूंगा डेटाबेस, लेकिन वो तो प्रॉमिस रिटर्न करेगा तो सिंपली यहाँ पे और यहाँ पे जाके सिंपली लिखते हैं कॉन्स्ट डेटा इक्वल टू, अब यहाँ पे सिंपली अवेट यूज करेंगे अब आपको सिंपली यहाँ पे ये लिखना है, जैसे कि यहाँ पे सिंपली लिखना है डेटाबेस। अब यहाँ पे फंक्शन है तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आएगा और नेक्स्ट यहाँ पे आपको लिखना है डॉट। ओके, तो ये देखो यहाँ पे सारे फंक्शन आ चुके हैं। जैसे कि हमें यहाँ पे रेफरेंस पास करना है तो यहाँ पे जाके सिंपली पास करेंगे रेफरेंस। अब यहाँ पे रेफरेंस कौन सा पास करना है हमें, जैसे कि हमें यहाँ पे यूजर आईडी नंबर वन का डेटा चाहिए तो सिंपली हमें कुछ इस प्रकार से रेफरेंस पास करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे जाते हैं और ये देखो यहाँ पे सबसे पहले रूट जो भी है वो है यूजर्स, तो यहाँ पे जाके सिंपली आपको लिखना है यूजर्स और यहाँ पे सिंपली करेंगे स्लैश, यहाँ पे इसका चाइल्ड आएगा, इसका चाइल्ड है वन, तो यहाँ पे जाके सिंपली लिखेंगे वन। ओके, अब सिंपली इतना करते ही हम करेंगे सेव। अब यहाँ पे यूजर्स के अंदर का ये जो भी चाइल्ड है एक नंबर का, उसके अंदर जितने भी डेटा है वो सब यहाँ पे ये फेच करके आएगा। तो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे लिखना है डॉट और यहाँ पे लिखेंगे वंस। यहाँ पे जाके सिंपली आपको इस फंक्शन को करना है कॉल और यहाँ पे इस फंक्शन के अंदर आपको एक वैल्यू पास करनी पड़ेगी, जैसे कि तो ये देखो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो सिंपली यहाँ पे मैं वैल्यू को लिखूंगा, यानी वो डेटा को यहाँ पे फेच करके लेके आएगा। चलिए यहाँ पे कंसोल के अंदर देख लेते हैं इसका आउटपुट। यहाँ पे जाके सिंपली डेटा को करेंगे प्रिंट। ओके, तो ये देखो यहाँ पे डेटा आ चुका है, जैसे कि यहाँ पे एज और नेम दोनों यहाँ पे आपको दिखा रहा है। तो ठीक इसी प्रकार से हमें डेटा को करना है फेच। अब सिंपली यहाँ पे इस स्टेट के अंदर इसे करना है स्टोर। तो यहाँ पे जाके सिंपली इस डेटा को यहाँ पे स्टेट के अंदर करेंगे स्टोर। तो यहाँ पे जाके सिंपली मैं लिखता हूँ सेट माई डेटा और उसके अंदर ये पास करूंगा पूरा ऑब्जेक्ट और सिंपली करेंगे सेव। चलिए यहाँ पे इसका आउटपुट देखेंगे। ओके, तो ये देखो यहाँ पे इसकी एरर आ रही है क्योंकि यहाँ पे हमने ओबी को निकाल दिया है। तो यहाँ पे सिंपली इसे भी निकाल देते हैं। यहाँ से सिंपली हम इतना रखते हैं और यहाँ पे इसके देखते हैं आउटपुट। ओके, तो ये देखो यहाँ पे आपका आउटपुट में कुछ नहीं मिल रहा है क्योंकि यहाँ पे इसका एक फंक्शन है जिसका आपको यूज करना है, जैसे कि यहाँ पे डॉट वैल्यू, क्योंकि यहाँ पे जो आउटपुट आपका आ रहा है वो यहाँ पे डायरेक्ट डेटाबेस से आ रहा है। तो यहाँ पे इस फंक्शन के जरिए आप इसे डायरेक्टली यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं और यहाँ पे इसका यूज कर सकते हैं। जैसे कि ये देखो यहाँ पे हरेश एंड ट्वेंटी वन ये दोनों आपको मिल चुके हैं। तो यहाँ पे कंसोल में आपको ये डेटा दिखेगा, लेकिन जब आप इसे एक्सेस करने जाओगे तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं दिखाएगा। तो सिंपली यहाँ पे डॉट वैल्यू नाम के इस फंक्शन को यूज करना है आपको। तो इस प्रकार से आप इसे यहाँ पे डिस्प्ले कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इस प्रकार से आप रियल टाइम डेटाबेस की मदद से डेटा को फेच कर सकते हैं और यहाँ पे आप जितने चाहे उतने चाइल्ड यहाँ पे कनेक्ट करके इस प्रकार से आप डेटा को फेच कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका टू डू ऐप बनाएंगे जिसके अंदर हम सारे क्रूड ऑपरेशन देखने वाले हैं इस डेटाबेस का यूज करके। ओके फ्रेंड्स, आई होप आज की वाली वीडियो में आपको बहुत कुछ नया जानने को मिला होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.